नमस्कार दोस्तों मैं सुमित कुमार्तिवारी आपका गार्गी क्लासिस पे बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और दोस्तों हम अध्यन कर रहे थे जो अपनी राजस्तान में होने वाली प्रतियों की ता प्रिक्सा है रीट जो first level और second level दोनों के लिए जो common subject है अपना जो भासा के language के रूप में जो subject है वो है संस्क्रत और संस्क्रत में दोस्तों अपना जो topic चल रहा था वर्ण परीचे उसी वर्ण परीचे को आगे बढ़ाते हुए बिल्कुल zero level से और क्या क्या question बन सकते हैं एक्जाम के अंदर उसके बारे में कैसे कैसे question बन सकते हैं उन सभी को देखते हुए दोस्तों हम अब आगे अद्यान करते हैं अपने श्वरण वर्ण के बारे में स्वर हैं स्वयम राजनते स्वराहा अब दोस्तों यहां पर आपको क्योशन किस प्रकार से पूछेगा यह तो पूछ लेगा स्वर किसे कहते हैं तो आप सिधा सिधा बता सकते हो कि स्वयम राजनते इती स्वराहा अगर आपको ब्लैंक दे दे मानलो कि स्वयम राजनते फिर देज डेज डेज इती और option के अंदर स्वराहा वियन्जन वर्ण हल कुछ भी दे तो आपको बताना होगा कि श्वयम राजनते इती डेज डेज में केंवाएगा स्वराहा तो स्वर जो है वो बिना किसी की अपेक्सा से बोले जाते हैं और यह अपने आप में सुतंतर रहते हैं तो स्वरवन है इसके अलावा पने बात किती दोस्तों कि जो संस्कृत भासा है संस्कृत भासा में स्वरों की संक्या कितनी है तो संस्कृत भासा ओलो और संस्कृत भासा की बात करें तो आपने को बताना है 13 स्वर है जिसके अंदर लगू और दिर्ग दोनों स्वर सम्मिलित है उसके अलावा अगर मैस्वरी सुत्रों के अनुसार आपको पूछे कि मैस्वरी सुत्रों के अंदर कितने स्वर है या कितने अच्छ है क्योंकि स्वरों को अच्छ भी कहते हैं कितने अच्छ है तो आपको बताना होगा नो है ठी उसके बाद में अगर पूछे कि महसुरी सुत्रों में स्वर सम्मंदी या अच सम्मंदी कितने सुत्र हैं तो आपको बताना है चार सुत्र हैं कौन-कौन से हैं एक से चार तक चार सुत्र हैं एई उन रिल रिक ए ओं आई आउज ठीक है यह चार सुत्र हैं यह अच सम्मंदी सुत्र कैलाते हैं ये सुर समंदी सुत्र कैलाते हैं उसके बाद में अगर संस्कर्ट भासा के अंदर पूछे कि तेरा सुर के से हैं तो आप बताओगे आ, आ, ई, ई, उ, उ, मतलब अगर महैसुर सुत्रो के यसाब से पूछे तो नो स्वर है ठीक है उसके बाद में हम देखते हैं दोस्तों कि स्वरों के भेद कितने होते हैं अब दोस्तों आपने को यहां पर यह ध्यान में रखना है कि स्वरों के भेद पूछ रहा है तो किसी साफ से पूछ रहा है एक तो स्वरों के कितने भेद है तो इसके तीन कार के बेद हैं जिसके अंदर सबसे पहला हमाध्यन करते हैं मात्रा की दृष्टी से भेद या मात्रिक भेद अब दोस्तों मात्रिक भेद यानि मात्रा किसे कहते हैं तो मात्रा दोस्तों जो भी वार्ण उचारन करते हैं उचारन करते समय जो समय लगता है उसे मात्रा कहा ज एक तो हो गया हर्ष्व घो न देर्ग। ठीक है तो उच्छारण के इसाप से कितने स्वर हैं तो तीन है हर्स्व देर्ग और प्लुत तो सबसे पहले हम देखते हैं दोस्तों हर्स्व स्वर्ण देखो इनको हम देखो दोस्तो जो हर्स्व वर्ण होते हैं इनको हम क्या कह सकते हैं लगू भी कह सकते हैं और छोटा भी कह सकते हैं क्यों कहते हैं क्योंकि इनकी जो मात्रा है उस मात्रा में अगर हम समय बताएंगे तो समय लगेगा एक सेकिंड गा ठीक है और इसके अंदर म एक सेगन का सामय लगता है और यह कितने मात्रिक होते हैं एक मात्रिक होते हैं अब दोस्तों कि हरस्व वर्ण या हरस्व स्वर्ण होते कितने हैं तो यह पांच परकार के हैं यह पांच परकार के जो वर्ण है दोस्तों यह कौन से वर्ण कहलाते हैं हरस्व वर्ण कहलाते हैं कौन से वर्ण क्यालाते हैं हर्ष्वर वर्ण क्यालाते हैं यह पांच प्रकार के वर्ण हर्ष्वर वर्ण क्यालाते हैं ठीक है दोस्तो उसके बाद में दीर्ग वर्णाता है कौन सा वर्णाता है दीर्ग किसे कहते हैं दोस्तो जो बड़ा हो उसे दिर्ग कहते हैं या जो ग मात्राइ कितने होते हैं यह द्वी मात्रिक होते हैं और यह द्वी मात्रिक होते हैं और यह द्वी मात्रिक होते हैं तो यह होते हैं दोस्तो आठ होते हैं कितने होते हैं आठ होते हैं कौन-कौन से आ जो दिर्ग होती है ई भी दिर्ग होती है उ भी दिर्ग होता है री भी दि सब्सक्राइब तो हरस्व कितने पंच ईए हू री री यह 5 थीक है तो यह हो गए अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान में रखने वारी बात यह है कि इसके अंदर जो यह ए ओ आई आउ जो वर्ण है ये चार वर्ण है इनको क्या बोलते हैं ये मिस्टित वर्ण कहलाते हैं दोस्तों ध्यान में रखना है कौन से वर्ण कहलाते हैं मिस्टित वर्ण कहलाते हैं कैसे कहलाते हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा लेकिन आप इन बात को ध्यान में रख आ-ई-ूरी यह आठ में से चार वर्ण है यह चार तो है सजाती है, मिस्त्रित वर्ण ठीक है, जिसे सुद्ध दिर्गवर्ण भी कहा जाता है और A-O-I-O यह जो आठ वर्ण है, यह संयुक्त वर्ण कहलाते है ठीक है, तो अब हम देखेंगे यह जो मिस्त्रित वर्ण है, वो कौन-कौन से है कैसे बने, देखो दोस्तो आपको पता है A-Plus-A मिलकर क्या बना A-Bना, E-Plus-E मिलकर क्या बना D-E-Bना U-Plus-U मिलकर क्या बना D-U-Mिला, और R-Plus-R-E मिलकर क्या बना, D-R-E बनता है, ठीक है दोस्तो, कौन से बनता है D-E-R-G-R-E, तो यह जो चार वर्ण है यह कौन से वर्ण क्या लाते है, सजातिय मिस्त्रित वर्ण तो आपको ध्यान में रखना है कि हर स्वर, हर स्वर, स्वर कितने है पांच है, देख स्वर कितने है, आठ है इसके अंदर सहजात, यह मिस्त्रित देरगवन कितने है चार है, जो कौन कौन से है A-E-U-A-E-U-R-E ठीक है, ठीक है दोस्तो, इसके बाद में अपना तीसरा जो आता है, वो तीसरा है प्लुत वर्ण, कौन सा है दोस्तो, प्लुत वर्ण और प्लुत किसे कहते हैं, दोस्तो यह त्रीमात्रिक होता है, कितना होता है त्रीमात्रिक होता है, और त्रीमात्रिक होता है तो इसके अंदर उच्चारण में कितना समय लगेगा तीन सेकंड से अधिक समय लगेगा और दोस्तों इस सम्भोधन में परियोग किया ज़ता है और किसी को लिए नाम से फुकारते हैं तो हम वो क्या जाता है सम्भोधन कहलता है जैसे मालो कर दूर कोई सामने को was या Конечно नाम का बालग कड़ा है मैं बुला है अरेений इदर आओ तो अरे जो मैंने लगा है दोस्तों वो क्या है संबोधन है और यह संबोधन क्या है कि तिरीमात्रिक होता है और तीन sail भी ज्यादा का इसमें समय लगता है ठेक है के counsel दोस्तो इसके बाद में हम देखेंगे एपने ये तीन प्रकार के हो चुके हैं हर्शुर दिडिर्गוד और इसके बाद में हम देखेंगे दोस्तो metallurg six इुब्ट worm तो ऑज प्रत्यार अब संहु या एज प्रत्याहार, यह एज प्रत्याहार में भी गिने जाते हैं, ठीक है, ए, ओ, आई, आउ, यह कितने हैं दोस्तो, चार है, कितने हैं, चार है, इन्हें सहीक्त बन बोला जाता है, क्या बोला जाता है दोस्तो, सहीक्त बन बोला जाता है, ठीक है, हर्श्ववण हो गया, दिर्गवन हो गया दिर्ग में सजातिय चारवन और संग्त चारवन जिसे संग्त वन को एज प्रत्यार भी बोला दता है अब इनको एज प्रत्यार क्यों बोलते हैं दोस्तो इसको जानने के लिए आपने को महाश्वरी सुत्रों में जाना पड़ेगा जो यह अपने महाश्वरी सुत्र हैं दोस्तों यहाँ पर इन महाश्वरी सुत्रों में ध्यान में रखना होगा कि इनको एज प्रत्यहार क्यों बोलते हैं देखना दोस्तो आपको पता है कि जब भी प्रत्यहार के हम बात करते हैं तो पर्थम 1 से लगा कर अंतिम 1 तक जो भी 1 आएंगे वो भी प्रत्यहार के अंदर कहलाएंगे तो H की बात करें तो A, O और 9 को छोड़ दो क्योंकि यह हलंत है I, O ठीक है और 6 को छोड़ दो अब यह H कैसे बना पर्थम 1 कोन सा है A और 6 अंतिम 1 है तो H प्रत्यहार हो गया इस प्रकार से यह जो सहयूक्त 1 है इसको H प्रत्यहार भी कहा जाता है और दोस्तो इसको सहयूक्त 1 भी कहा जाता है तो यह 4 प्रकार के हैं उसके अलावा दोस्तो गून 1 कोन से 1 गून 1 अपने क क्या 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 बंटा है गुंण क्या क्या ऐन ऐसेैं क्या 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 राइंगे गुंण क्या फ्रस प्रस्ष्टाइं प्लस पर्देज दोस्तों गढ़ें अई जब तो यह ऊगय to व्रद्दी यानि दोस्तो ये जो दोवन है ये तो होगे गुणवन इसमें और इन सयुक्त वाणों में ये जो दोवन है ये होगे व्रद्दी ठीक है दोस्तो गुणवन होगे A.O. और व्रद्दी होगे I.O. तो दोस्तो उमीद है मेरे द्वारा दी गई ये जानकरी आपको बहुत पसंद आई होगी अगर आप कोई जानकरी पसंद आई है तो प्लीज इसको लाइक करें सस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ठीक है धन्यवाद